Hello and welcome to Jam Chem YouTube channel. आप सभी स्टूडेंट्स का एक बार फिर से स्वागत किया जाता है। इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि जो आपका CUET PG का एग्ज़ाम होगा जून मंथ में, तो उसका सिलेबस क्या है कि हम किस हिसाब से उसकी तैयारी करें। ठीक है, तो बेसिकली हम यहाँ पे CUET PG chemistry का डिस्कशन कर रहे हैं कि अगर आपको MSc करनी है केमिस्ट्री से, बहुत सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटी से, तो उसके लिए आपको CUET PG का एग्ज़ाम देना पड़ेगा। एग्ज़ाम देने के लिए आपको उसका सिलेबस पता होना चाहिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि कहाँ से आपको ये सिलेबस मिलेगा, ऑफिशियल सिलेबस कहाँ पे है, और फिर मेरा एनालिसिस क्या कहता है, क्या आपको सिर्फ यही सिलेबस पढ़ना चाहिए, तो वो डिस्कशन करते हैं। अगर आप CUET PG की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारी ऐप का नाम है PadhRe-IIT JAM। Video के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे आपको रिकॉर्डेड वीडियोस, देखिए अगर आप अभी लाइव ज्वाइन करेंगे तो दो तीन महीने में आपको crash course point of view से करवाया जाएगा, ज़्यादा डिटेल में नहीं करवाया जाएगा। और लाइव क्लासेस की आपको पता है कि सिलेबस कंप्लीट होना ही बहुत, अभी क्या है ना, हमने रिकॉर्डेड वीडियो में हंड्रेड परसेंट सिलेबस पहले दिन से ही दिया हुआ है। टेस्ट सीरीज मिलेगी, प्रीवियस ईयर पेपर का सॉल्यूशन, पीडीएफ नोट्स, एंड अभी अफोर्डेबल प्राइस काफ़ी अफोर्डेबल है। इन दोनों नंबर पे कॉन्टैक्ट कीजिए और सारी जानकारी लीजिए। तो चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ ऑफिशियल वेबसाइट पे। This is the official website of CUET PG, C U E T dot N T A dot N I C dot in. ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट है। अभी आप देखोगे यहाँ पे कोई भी अपडेट नहीं है दो हज़ार तेईस के लिए। ठीक है, दो हज़ार तेईस का अपडेट आ चुका है कि आपका मार्च फिफ्टीन मार्च के बाद आपका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे एंड जून के फर्स्ट टू वीक्स में आपका एग्जाम होगा। ये डिटेल्स आ चुकी हैं, ऑफिशियल है। अब अभी ट्वेंटी थ्री का क्या सिलेबस चेंज होगा क्या? ऐसा नहीं है भाई, हर साल सिलेबस चेंज नहीं होता है, हर साल सिलेबस चेंज नहीं होता, ये बात आप ध्यान रखिए। तो पिछली बार पहले क्या होता था ना, ये जो CUET है इसको CUCET बोलते थे, common university, common university central university के लिए होता था, ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए होता था, इसलिए इसको CUCET बोलते थे। पिछली बार सभी यूनिवर्सिटी जैसे B H U, J N U, इस बार तो दिल्ली यूनिवर्सिटी को भी CUET के अंडर कर दिया है, तो इन्होंने थोड़ा सा सिलेबस चेंज किया था। तो देखिए सिलेबस कहाँ से मिलेगा, इन्फॉर्मेशन इस वेबसाइट ऑफिशियल वेबसाइट है। देखो दोबारा से मैं यहाँ पे रिस्टार्ट, तो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन पे गए, सिलेबस पे गए, इन्फॉर्मेशन पे गए, सिलेबस पे गए। अब आप कहोगे सर दो हज़ार बाईस में, तो भाई हर साल सिलेबस अपडेट नहीं होता है और बहुत कम चांस है कि सिलेबस अपडेट हो। अगर सिलेबस अपडेट होगा तो ये जो सिलेबस दिया हुआ है ये तो रहेगा ही रहेगा, ऐसा नहीं कि ये चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका जो केमिस्ट्री का जो कोड होता है that is P G, P G Q P twenty five, ये रहा। यहाँ से आप ये फाइल डाउनलोड कर लीजिएगा, ये ऑफिशियल सिलेबस है। मैंने ऑलरेडी फाइल डाउनलोड कर रखी है, तो अभी देखिए कि क्या है यहाँ पे। तो ये सिलेबस है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, यहाँ पे काफ़ी छोटा सिलेबस दिया गया है, काफ़ी कम सिलेबस दिया गया है। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में देखिए क्वांटम नंबर हो गया, यानी कि बेसिकली बेसिक पार्ट हो गया quantum number, S P D block ना, यहाँ पे एस ब्लॉक पी ब्लॉक आ गया, बॉन्ड लैंडेज इक्वेशन यानी कि केमिकल बॉन्डिंग आ गई, वेसेपर थ्योरी आ गई, hard acid and soft acid base chemistry जो ये भी दिया गया है यहाँ पे।
ठीक है, तो अगर हम देखें यहाँ पे ज़्यादा मतलब डिटेल में यहाँ पे सिलेबस नहीं दिया गया, इसके अंदर अगर बात की जाए तो ज़्यादा डिटेल में सिलेबस नहीं दिया गया है। इसका एक बार मैं देखता हूँ भाई कहाँ से ये पेन बंद कहाँ से होगा। ठीक है, तो भाई पेन कहाँ से बंद होगा मुझे तो नहीं पता, यहाँ से होता होगा शायद, हाँ ठीक है, हाँ तो ये रहा। तो ये ऑफिशियल सिलेबस है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी है ना, C F S C in weak and strong field, pairing energy, factor affecting magnitude, octahedral, tetrahedral, तो ये सब दिया हुआ। Qualitative aspects of ligand field और एमओ थ्योरी ये भी दिया, जॉन टेलर डिस्टॉर्शन भी दिया हुआ है, स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री, ये पूरा दे दिया। देखो इनऑर्गेनिक का अलग से कुछ नहीं बता रखा। तो ये सिलेबस पता है क्या है, ये सिलेबस वही है आपका भाई, पीरियोडिसिटी, इनऑर्गेनिक में periodicity, chemical bonding, main group elements में S block, P block, D block, F block, and उसके बाद आपका कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री बढ़िया लेवल वाली। अब यहाँ पे ना तो कहीं ऑर्गेनोमेटालिक का जिक्र है, इसमें आप पूरे में देख लो कहीं पे भी आपको ऑर्गेनोमेटालिक का जिक्र नहीं दिख रहा है, ना ऑर्गेनोमेटालिक का जिक्र है, ना ही बायो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का जिक्र है। लेकिन जो पिछली बार पेपर हुआ CUET 2022 का जो ऑफिशियल पेपर था, वहां पे ऑर्गेनोमेटालिक से एक क्वेश्चन आया था। लेकिन ये जरूर है कि इस ऑफिशियल सिलेबस से ज्यादा क्वेश्चन पूछे थे, है ना, इस ऑफिशियल सिलेबस से ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे, ये कंफर्म है। ठीक है, तो ये इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। फिजिकल केमिस्ट्री में थर्मोडायनेमिक्स है, extensive intensive property, state and path function, ये सारा थर्मोडायनेमिक्स है, ये सारा थर्मोडायनेमिक्स, ये थर्मोडायनेमिक्स प्लस गैसियस स्टेट मिलकर बन रखा है ये पूरा पूरा सिलेबस ये। उसके बाद यहाँ पे आ जाओ, देखो pH scale, common ion effect, ये आ गया ionic equilibrium, seven crystal system and fourteen Bravais lattice solid state, यहाँ पे लिखा हुआ लेकिन सॉलिड से क्वेश्चन नहीं पूछा इन्होंने, ठीक है, पिछली बार सॉलिड से क्वेश्चन नहीं पूछा। तो यहाँ पे आप देखिए थर्मोडायनेमिक्स, गैसियस स्टेट हो गया, उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सॉलिड स्टेट हो गया, उसके बाद अगर आप यहाँ पे देखेंगे आयोनिक इक्विलिब्रियम हो गया, ठीक है, उसके बाद अगर आप यहाँ पे देखेंगे आयोनिक इक्विलिब्रियम, काइनेटिक, ये गैसियस स्टेट में ही आ गया, ये सब order and molecularity, chemical kinetics हो गया, ठीक है, and experimental method, chemical kinetics. ना तो कहीं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का जिक्र है, ना ही कहीं क्वांटम केमिस्ट्री का जिक्र है, ठीक है, ना इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, ना कोलिगेटिव प्रॉपर्टी, सॉलिड है सॉल्यूशन लिख रखा है, sorry solid and chemical kinetics, surface chemistry कहीं नहीं दिख रखी और क्वेश्चन भी नहीं पूछा। और मैंने ना पिछला जो पेपर हुआ था उसका बड़ा जबरदस्त एनालिसिस कर रखा है, उसका जो एनालिसिस है उसका लिंक, उस वीडियो का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको आप जरूर जाके देखिए, वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, वो आपको काफ़ी हेल्प कर देगा कि क्या पढ़ना और क्या नहीं पढ़ना। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बहुत छोटी सी लिखी हुई है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में मेनली तीन टॉपिक लिख रखे हैं उन्होंने, GOC, stereochemistry, reaction mechanism and reaction intermediate, बस यही सब है यहाँ पे। देखो दोबारा से बता रहा हूँ, GOC, Stereo chemistry and reaction mechanism के बहुत सारे क्वेश्चन थे एंड रिएक्शन इंटरमीडिएट, बस ये है। लेकिन फिर भी this is the official syllabus, ये है ऑफिशियल सिलेबस। अब आ रहा है कुछ समझ में नहीं आ रहा ना, इसके लिए सबसे बढ़िया अगर आप इस सिलेबस को समझना चाहते हैं तो दो चीजें हैं, ठीक है, दो चीजें। एक तो पेपर का एनालिसिस जो मैंने कर रखा है भाई बहुत अच्छे से, एक तो है पेपर का एनालिसिस, तो उसमें मैंने बताया कि किस केमिस्ट्री से कितने क्वेश्चन पूछे, किस टॉपिक से पूछे, तो ये 10 मिनट की मुश्किल से कोई वीडियो होगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। दूसरा भाई और डिटेल में अगर आप जानना चाहते हैं तो PYQ solution, तो मैंने PYQ solution भी अपलोड कर रखा है, जो आपका 2022 में पेपर हुआ था CUET PG का, उसके पूरे 75 क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा हमारे यूट्यूब चैनल पे, तो उसका भी लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये दोनों चीजें अगर आप देख लेंगे तो ये सिलेबस आपको समझ में आ जाएगा, ये सिलेबस आपको पूरा समझ में आ जाएगा, मैंने काफी डिटेल में बताया है, ठीक है। तो ये था जी सिलेबस के बारे में जानकारी। फिर भी मैं कहूँगा देखिए स्टूडेंट, इसमें ना आपको एक काफ़ी इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी की जरूरत रहेगी कि कैसे पढ़ना है, कितना पढ़ना है, और उसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा हमारी ऐप के ऊपर जो कोर्स है बहुत शानदार, बहुत मेहनत करके हमने ये कोर्स बना रखा है, और इस कोर्स को पढ़ के बहुत सारे बच्चे सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले चुके हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स, ठीक है। तो जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है वो तुरंत ज्वाइन करें इसको, क्योंकि अभी ज़्यादा टाइम नहीं है। अगर आप बाद में आके ज्वाइन करेंगे तो फिर आउटपुट नहीं आता है, ठीक है। अभी भी टाइम है, देखिए मार्च, अप्रैल, मई, तो 3 महीने हैं हमारे पास, 3 महीने में आप अपनी अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी जी, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों लिंक मिलेंगे, वो जरूर देखने, तब तक आपको कुछ समझ में आने वाला नहीं है। होप कि आपको क्लियरिटी मिल गई होगी सिलेबस के बारे में, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.